नमस्ते गाइस, और आज की फाइट वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं Charles Oliveira के बारे में। तो रिसेंटली अभी तक सब लोग जान चुके होंगे कि Charles Oliveira injured हो चुका है क्योंकि उसने एक मैसिव कट लिया है अपनी आईब्रो पे, और अनफॉर्चुनेटली उस कट की वजह से वो Islam Makhachev के अगेंस्ट UFC 294 में फाइट नहीं कर सकता। तो रिसेंटली Charles Oliveira ने एक वीडियो पोस्ट की जिधर उसने Apologize किया कि वो ये फाइट नहीं कर पाएगा।
Fala minha família, passando para dar um recado para vocês, creio que algum de vocês deve estar sabendo, né? Eu tô fora do UFC Abu Dhabi, que vai acontecer agora. Hoje no meu último treino, né, aqui no Brasil, para poder viajar, acabei sofrendo uma cabeçada na onde que, no meu treino, na onde que abri um corte muito fundo, acho que eu tomei oito, nove pontos, alguma coisa assim, não sei direito. E é um corte muito fundo para poder lutar, para poder se recuperar nesse pouco tempo que eu tenho e para poder fazer uma grande luta. Então, né, a equipe, juntamente com a gente, com o UFC, a gente resolveu sair da luta, né, e poder ficar 100% pronto para a próxima. Todo mundo sabe da importância dessa luta. Não é só uma luta, é uma luta de disputa de título, então tinham grande, grandes coisas envolvidas, então a gente não podia entrar por entrar. Sei que muitas pessoas vão julgar, muitas pessoas vão falar, mas é uma luta muito importante pra gente, então a gente não podia entrar ela estando 80%, a gente tem que estar 120% pronto pra ela, então por isso a gente
अब इसके बाद बात करें न्यू UFC 294 की main event fight lightweight champion Islam Makhachev versus Alexander Volkanovski के बारे में। तो फेदरवेट चैंपियन अलेक्जेंडर Volkanovski ने पोस्ट किया कि he is built different, और अब रिसेंटली Islam Makhachev ने भी इस सिचुएशन को एड्रेस किया है जिधर Islam Makhachev का यह कहना था कि वो अलेक्जेंडर Volkanovski को रिस्पेक्ट करता है कि उसने ये फाइट शॉर्ट नोटिस में ली है, बट इसी के साथ Islam Makhachev ने यह भी कहा कि फाइट के बाद अलेक्जेंडर Volkanovski इसी चीज को अपना एक्सक्यूज ना बना ले। इसी के साथ ये रही Islam Makhachev की रीसेंट ट्रेनिंग वीडियो जिधर हम देख सकते हैं Islam Makhachev एल्बोस को थ्रो कर रहा है। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं UFC 294 की को main event Khamzat Chimaev versus Paulo Costa के बारे में। तो रिसेंटली ये भी सबको पता है कि पॉलो कोस्टा को इंजरी हुई थी, जिधर पॉलो कोस्टा ने तो ये कहा कि वो फाइट करेगा, बट आज डेना वाइट ने अपने इंटरव्यू में कहा कि ये फाइट कंफर्म नहीं है। तो अब इसी फाइट को लेकर ये पोस्ट आने लग पड़ी है कि पॉलो कोस्टा की इंजरी अभी तक हील नहीं हुई है और वो इस फाइट से आउट हो चुका है। अब मैंने भी इस चीज को पोस्ट किया था क्योंकि मैंने भी काफी ज्यादा सोर्सेज में यही देखा कि पॉलो कोस्टा अब आउट हो चुका है Khamzat Chimaev की फाइट से, बट अब लग रहा है कि ये चीज कंफर्म नहीं है। रिसेंटली पॉलो कोस्टा ने एक स्टोरी डाली और उस स्टोरी में ये लिखा है कि अबू धाबी में काफी ज्यादा टेंस सिचुएशन है और उसके वर्सेस Khamzat Chimaev की फाइट काफी ऑसम होने वाली है।
तो राइट now मैं एक बार फिर से बोलूंगा, अभी तक कंफर्म नहीं है कि पॉलो कोस्टा इस फाइट से बाहर हो चुका है। तो इसी चीज को लेकर हमजा चिमाएव ने भी रिप्लाई दिया है, जिधर हमजा चिमाएव ने ट्वीट करते हुए कहा कि पावलोविच बुराटीनिया व्हाट्स हैपनिंग। और इसके बाद पॉलो कोस्टा की सर्जरी का मजाक उड़ाते हुए हमजा चिमाएव ने एक पिक अपलोड की और उसके कैप्शन में लिखा वन मोर सर्जरी। अगर ये फाइट कैंसिल हो जाती है तो what do you think Khamzat Chimaev का न्यू ओपोनेंट कौन होना चाहिए? आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं माइकल चैंडलर के बारे में। तो रिसेंटली माइकल चैंडलर ने अपनी न्यू ट्रेनिंग वीडियो शेयर की जिधर वो शैडो बॉक्स कर रहा है। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो में बात करते हैं former UFC heavyweight champion Francis Ngannou के बारे में। तो रिसेंटली फ्रांसिस इंगानू की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रही है, जिधर वो एक ग्लास डोर को ओपन करने की ट्राई कर रहा है बट वो ग्लास डोर शैटर हो जाता है। अब ये चीज मैं बता दूं कि ये एक सेटअप वीडियो है, यानी कि एक फेक वीडियो है, बट तब भी ये वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रही है। आज की नेक्स्ट फाइव वीडियो एक फाइट अपडेट है former bantamweight champion Cody Garbrandt को लेकर। तो रिसेंटली डाना वाइट ने ये डिस्क्लोज किया कि कोडी गारब्रांट दिसंबर में फाइट करने वाला है। So that's it for today guys, आज की फाइट वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please make sure to like and subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।